हाँ तो नमस्कार प्यारे दोस्तों, DJ Sir Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है प्यारे साथियों। हम बात कर रहे थे भारतीय इतिहास की, भारतीय इतिहास के अंतर्गत काफ़ी कुछ पढ़ लिया था हमने और आज उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हैं प्यारे दोस्त। हम बात कर रहे थे JAIN DHARM के बारे में। किसके बारे में बात कर रहे थे? JAIN DHARM के बारे में, यानी कि धार्मिक आंदोलन पढ़ रहे, इसी तीसरी बात करें तो JAIN DHARM के बारे में क्या क्या देखा था हमने। JAIN DHARM और JAIN DHARM के संस्थापक ऋषभ देव को माना जाता है या आदिनाथ को माना जाता है। ऋषभ देव जो है ये अयोध्या में इनका जन्म माना जाता है। ये चौबीसवें तीर्थंकर हुए। इनकी जो जानकारी या उल्लेख मिलता है हमें ऋग्वेद और अथर्ववेद, यहाँ पे यजुर्वेद ज़्यादा सही रहेगा भाई, थोड़ा सा यहाँ पर देख लेना, कर लेना, यजुर्वेद ज़्यादा सही रहेगा। यजुर्वेद से इनकी जानकारी मिलती। कौन से? यजुर्वेद से। कौन से से? चलिए चलिए भाई, यजुर्वेद, ठीक है, यजुर्वेद या भगवत गीता या बात करें वायुपुराण। चलिए, तो यहाँ से इनकी जानकारी मिलती है। प्रथम तीर्थंकर थे कौन थे तीर्थंकर? प्रथम तीर्थंकर वो ऋषभ देव। अर्थात तीर्थंकर का मतलब गुरु होता है, ज्ञान देने वाला या इस संसार रूपी या संसार से या भवसागर से पार निकालने वाला, इस संसार से विपरीत विपरीत कहा जाता है, भवसागर से पार निकालने वाला कौन? इसका प्रतीक चिन्ह वृषभ को माना जाता है। किसको माना जाता है? वृषभ को माना जाता है। और बात करें पार्श्वनाथ, पार्श्वनाथ के आठवीं सदी का पूर्व कहा जाता है, इनका उल्लेख देखने को मिलता है। इनका उल्लेख देखने को मिलता है तो इनके पिता अश्वसेन थे जो काशी के इक्ष्वाकु वंश से संबंधित रखते थे। इनकी माता वामादेवी थी। ये तीस वर्ष की आयु में गृह त्याग करते थे हैं। और इनकी जो शिक्षाएं, इनके द्वारा जो शिक्षाएं दी गई, वैसे चार शिक्षाएं दी गई। कौन कौन सी? अहिंसा, अमृषा, अहिंसा, अमृषा, अशत, अस्तेय और अपरिग्रह। ठीक है, तो ये अमृषा मतलब झूठ ना बोलना, अहिंसा मतलब अहिंसा ना करना, अपरिग्रह का मतलब संचय न करना, और ब्रह्मचर्य जो किसके द्वारा जोड़ा गया था? ये महावीर स्वामी के द्वारा जोड़ा गया था। नेक्स्ट बात करते हैं, इसकी माता वामादेवी और प्रभावती इसकी पत्नी कहा जाता है। इसकी शिष्य बनी थी भाई। किसकी शिष्य बनी थी? पार्श्वनाथ की शिष्य बनी थी। और इनके जो पुत्र माने जाते हैं भरत और बाहुबली। वैसे तो 102 पुत्र हुआ करते थे इनके। पार्श्वनाथ के 102 पुत्र थे, जिसमें से कहा जाता है कि दो पुत्रियां थी। कितने? दो तो पुत्रियां थी और 100 पुत्र थे इनके। कितने? ये इतनी कितनी संतान थी इनके? 102 संतान थी, जिसमें से कहा जाता है भरत और बाहुबली सबसे योग्य माने जाते हैं, इनका उल्लेख किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं महावीर स्वामी की। महावीर स्वामी को चौबीसवें तीर्थंकर माना जाता है। कौन सा तीर्थंकर माना जाता है? चौबीस चौबीसवें या अंतिम तीर्थंकर माना जाता है। चौबीसवें या अंतिम तीर्थंकर माना जाता है। इनका बचपन का नाम वर्धमान था। इनकी पुत्री अणुज्या, अनुज्या प्रियदर्शनी, दर्शिनी, प्रियदर्शिनी, प्रियदर्शनी थी और इसका विवाह जमाली के साथ हुआ था। इनका बहन जो महावीर की स्वामी की बहन थी उसकी नाम था सुदर्शना, उसी के पुत्र से इनका विवाह हुआ था। बात करें तो इनके जन्म के टाइम की कहा जाता है इनका जन्म जो पौराणिक मान्यताओं के अनुसार मिलता है हमें 540 ईसा पूर्व में मिलता है। कितने? 540। यही ध्यान रखना है आपको, 540 599 नहीं ध्यान रखना है आपको, विशेष रूप से 540 ही ध्यान में रखना है। लेकिन जो दोनों तिथियां मिलती है मैंने बता दिया आपको, लेकिन 540 ही विशेष रूप से ध्यान रखनी है। कहाँ हुआ था? कुंडग्राम। कहाँ पर? कुंडलग्राम। कहाँ पर? वैशाली में हुआ था। इनके पिता सिद्धार्थ ज्ञात्रक कुल के थे। त्रिशला इनकी विधेयता, विदेह दत्ता। क्या मिलता है नाम इसका? विदेह दत्ता। क्या नाम मिलता है? विदेह दत्ता या विदेहता, विदेह दत्ता, विदेह दत्ता, विदेह दत्ता इसका नाम मिलता है। विदेह दत्ता। बात करें त्रिशला, ये लिच्छवी की शासक चेटक, चेटक की बहन थी। इसकी पत्नी यशोदा थी। यशोदा से ही किसका जन्म हुआ था? अनुज्ञा का जन्म हुआ था। यहाँ पर इसके भाई नंदीवर्धन, इनका बड़ा भाई कौन हुआ था? नंदीवर्धन हुआ करता था, जिससे कहा जाता है इनके पिता की मृत्यु के बाद 30 साल की उम्र में, कितनी आयु में? 30 वर्ष की आयु में ये अपना गृह त्याग कर देते। प्यारे दोस्तों, गृह त्याग कर देने के पश्चात कहा जाता है ये काफी समय तक, लगभग 12 वर्ष तक क्या करते? तपस्या करते। तपस्या करने के बाद, तपस्या करने के बाद इन्हें ज्ञान की प्राप्ति होती है। क्या होती है भाई? ज्ञान की प्राप्ति होती है। याद रखिएगा प्यारे दोस्तों, क्या किसकी प्राप्ति होती है भाई? ज्ञान की प्राप्ति होती है। कहाँ पर प्राप्ति होती है वो भी सारी जानकारी देखिएगा। जुम्बी ग्राम के रिजुपालिका नदी के तट पर, कौन से? जुम्बी ग्राम में रिजुपालिका नदी के तट पर बारह वर्ष की बारह वर्ष तक तपस्या करने बाद बयालीस वर्ष की आयु में इन्हें ज्ञान की प्राप्त होती है। कहाँ होती है? साल वृक्ष के नीचे, ये भी ध्यान रखना है। ज्ञान प्राप्त होने के बाद ये किस किस के नाम से? महावीर कहलाए, महावीर स्वामी कहलाए, निग्रंथ अर्थात सांसारिक बंधनों से मुक्ति दिलाने वाले कहलाए, केवलिन यानी केवल्य का ज्ञान कराने वाले या केवल्य से मुक्त कराने वाले कहलाए, जीन इंद्रियों को जीतने वाले कहलाए, पूज्य अहर्त कहलाए। ठीक है, ये सारी चीजें किसके नाम से अर्थात किसके नाम से जाने जाती है भाई? ये महावीर स्वामी के नाम लिए जाते हैं। इसके बाद इन्होंने प्रथम उपदेश जो दिए वो राजगीर में दे कहा दिए। राजगीर में इनका प्रतीक सिंह था, इनके प्रथम अनुयायी जमाली था जो इनका दामाद माना जाता है। ठीक है, याद रखिएगा। इसके बाद बात करें तो दोस्तों की भाषा इनकी प्राकृतिक या अर्धमागधी हुआ करती थी। प्रमुख ग्रंथ आगम ग्रंथ था इनका, कल्प सूत्र जो भद्रबाहु ने लिखा था, इसके बारे में यहाँ से जानकारी मिलती है। इसके ग्रंथ है या JAIN DHARM के ग्रंथ, इसके बारे में जानकारी कहाँ से मिलती है? इनकी इस बारे में जानकारी भद्रबाहु के सम्यक चरित्र न वही सम्यक आचरण कर लेना, यहाँ कर लेना है सम्यक आचरण। क्या करना है यहाँ? सम्यक आचरण। क्या करना है? सम्यक आचरण। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट बातें करें तो यहाँ पर कौन कौन से इनके द्वारा इनके द्वारा अपने उपदेशों में विश्वास करते थे, अर्थात तीर्थंकर जो सम्यक दर्शन को मानने वाले थे, थे ये अपने इनके उपदेशों पर विश्वास करने वाले थे, सम्यक ज्ञान अर्थात ज्ञान पर विश्वास करने वाले, सम्यक चरित्र नहीं, यहाँ सम्यक आचरण।
यहाँ पर सम्यक आचरण, सम्यक आचरण, ये हमें जानकारी मिलती है। महाव्रत या पालन करना, महाव्रत का पालन करना यानी कि पंच महाव्रत इनके द्वारा दिए गए थे। किनके द्वारा? पांच महाव्रत दिए गए थे। कौन कौन से? सत्य अहिंसा यानी कि अहिंसा, सत्य बोलना, सत्य अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य किसके द्वारा? ये महावीर स्वामी के द्वारा जोड़ा गया था। किसके द्वारा जोड़ा गया था? ये महावीर स्वामी ने ही जोड़ा था। ये बाकी थे तीन किसके द्वारा? पार्श्वनाथ के द्वारा दिए गए थे, ठीक है। इनके द्वारा भी पांच ये क्या तंत्र दिए गए थे महा, ठीक है। अब बात करें जैन संगति की बात करें तो जैन संगति के बारे में बात कर रहे थे प्यारे दोस्तों। प्रथम जो जैन संगति होती है वो कहा जाता है, प्रथम जैन संगति पाटलिपुत्र में होती है। पाटलिपुत्र में होती है। इस समय शासक कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य था। कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पर 322 ईसा पूर्व से लेकर दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व के लगभग होती है। इसका प्रथम अध्यक्ष, इसका अध्यक्ष जो माना जाता है स्थूलभद्र था। इसके, इसमें JAIN DHARM दो भागों में बट जाता है। कितने भागों में बट जाता है भाई? दो भागों में बट जाते, बट जाता है। एक तो श्वेतांबर, एक दिगंबर। श्वेतांबर वो श्वेत वस्त्र धारण करने वाले जिसका अध्यक्ष हुआ करता था या जिसका नेतृत्व करने वाला स्थूलभद्र हुआ करता था। कौन हुआ करता था भाई? स्थूलभद्र हुआ करता था। जिसके बारे में दूसरे की बात करें, एक दिगंबर अर्थात जो नग्न अवस्था में रहा करते थे। ये क्या करते थे? ये तो श्वेत वस्त्र धारण करते थे, श्वेत वस्त्र, वस्त्र धारण करते थे, ठीक है। ये नग्न अवस्था में रहते थे। ये कैसे रहते? नग्न अवस्था में। कैसी अवस्था में? नग्न में, नग्न रहते थे, ठीक है। ये नग्न अवस्था में रहते थे, अर्थात दिगंबर जो है नग्न अवस्था में रहते थे। ये श्वेत वस्त्र धारण करते थे। इनका प्रमुख नेतृत्व करता कौन था? भद्रबाहु। भद्रबाहु कहा जाता है कि इनके यहाँ पर उसके टाइम पर लगभग 12 साल तक अकाल पड़ता है। 12 साल के अकाल के दौरान ये भद्रबाहु यहाँ से कहाँ चला जाता है? ये चला जाता है कर्नाटक की तरफ। कहाँ चला जाता है भाई? कर्नाटक की तरफ चला जाता है। उधर से वो फिर वापस लौट कर आता है तो इनके बीच में मतभेद हो जाते हैं। मतभेद हो जाने के बाद कहा जाता है कि चंद्रगुप्त मौर्य, जो चंद्रगुप्त मौर्य कहा जाता है, मौर्य वंश का संस्थापक माना जाता है, कि वो भी श्रवण बेलगोला में इनके साथ चला जाता है। वहीं पर, वहीं पर संलेखना पद्धति द्वारा कहा जाता है कि चंद्रगिरी पहाड़ी पर अपना देह त्याग कर देता है श्रवण बेलगोला में, ठीक है प्यारे दोस्तों। कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में अपनी देह का त्याग कर देता है। कौन कर देता है भाई? चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बातें करते हैं भाई, क्या क्या जानकारियां मिलती है यहाँ पर देखते हैं।
तो देखते हैं प्यारे दोस्तों, सबसे पहले इसके धार्मिक गुरु किस प्रकार से देखने को मिलते हैं तो उसी की बात कर लेते हैं। यहाँ पर किसकी बातें करने हैं हम, चलिएगा चलिएगा। उन्नीसवें तीर्थंकर जो हुए थे, उन्नीसवें तीर्थंकर जो हुए थे वो कहा जाता है कि महिला मानते हैं। कौन मानते हैं? ये दिगंबर वाले। कौन मानते हैं? कहा जाता है कि मल्लीनाथ जी जो हुए हैं तो श्वेतांबर, श्वेतांबर कुल के या श्वेतांबर जो शाखा थी उसके लोग इन्हें महिला के रूप में मानते हैं। उन्नीसवें तीर्थंकर मल्लीनाथ को श्वेतांबर महिला मानते हैं। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है आपको। उन्नीसवें, उन्नीसवें तीर्थंकर, तीर्थंकर मल्लीनाथ जी, मल्लीनाथ को श्वेतांबर, श्वेतांबर, श्वेतांबर शाखा के लोग, शाखा के लोग इन्हें महिला मानते हैं, महिला मानते, क्या मानते हैं भाई? महिला मानते हैं। क्यों कहा जाता है कि ये महिला के रूप में जाना जाता है? ऐसा कौन मानते हैं? ये श्वेतांबर जो शाखा है, एक तो दिगंबर थी, एक श्वेतांबर थी, तो श्वेतांबर वाले किसको, इनको किसको भाई प्यारे दोस्तों कहा जाता है कि इनको महिला के रूप में मानते हैं मल्लीनाथ जी। बात करें नेक्स्ट, बात करें श्वेतांबर के द्वारा आश्रय ग्रंथ लिखा गया, आश्रय ग्रंथ। चलिए और क्या चीजें देखते हैं। श्वेतांबर, श्वेतांबर, श्वेतांबर आगम ग्रंथ को, आगम ग्रंथ को, ग्रंथ को सत्य मानते हैं, आगम ग्रंथ को सत्य मानते हैं, सत्य मानते हैं। अर्थात श्वेतांबर जो शाखा वाले लोग हैं वो किसको भाई, आगम ग्रंथ को क्या मानते हैं? ये सत्य मानते हैं। अर्थात जिस प्रकार से आगम ग्रंथ में जो जानकारी प्राप्त होती है हमें, उसको क्या मानते हैं? ये पूर्ण रूप से सत्य मानते हैं। कौन से वाले? श्वेतांबर वाले। श्वेतांबर वाले इसको क्या मानते हैं? सत्य मानते हैं। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है। चलेगा नेक्स्ट जो बातें करते हैं प्यारे दोस्तों, किसके बारे में? दूसरी जैन संगति के बारे में चर्चाएं करते हैं। द्वितीय जैन संगति, ठीक है, द्वितीय जैन संगीति, द्वितीय जैन संगीति और द्वितीय जैन संगीति कब होती है भाई? 512 ईस्वी में। कब होती है? 512 कब होती है भाई? द्वितीय जैन संगति प्यारे दोस्तों 512 ईस्वी में मानी जाती है। और ये कहाँ पर हुई? ये वल्लभी काठियावाड़ गुजरात में। इसका स्थान कौन सा माना गया है? इसका जो स्थान है प्यारे दोस्तों ये कहाँ पर हुई? स्थान की बात करें, इसका स्थान माना गया है वल्लभी। कहाँ पर? वल्लभी। वल्लभी कहाँ पर पड़ता है अभी? काठियावाड़। कहाँ? काठियावाड़। और काठियावाड़ कहाँ पर पड़ता है? ये गुजरात में। कहाँ पर? काठियावाड़ गुजरात में। कहाँ पर भाई? काठियावाड़ गुजरात में ये संगति होती है। वल्लभी वल्लभी जो नामक स्थान पर द्वितीय संगति कहाँ पर होती है? द्वितीय संगति 512 ईस्वी में होती है। वल्लभी गुजरात में होती है। कहाँ पर होती है? अब इसके अध्यक्ष की बात करें तो इसके अध्यक्ष माना जाता है क्षमा श्रमण को माना जाता है। क्षमा श्रमण को इसके अध्यक्ष माना जाता है। इसको अध्यक्ष की बात करें, अध्यक्ष, अध्यक्ष किसको बनाया गया? क्षमा श्रमण, ठीक है। इसके अध्यक्ष किसको बनाया भैया? क्षमा श्रमण को इसका अध्यक्ष बनाया गया। या फिर इसी के बात करें देव, ठीक है, आगम ग्रंथ की लिपिबद्ध किया गया। इसमें क्या किया गया? आगम ग्रंथ को लिपिबद्ध किया गया। क्या किया गया भाई? आगम ग्रंथ को लिपिबद्ध किया गया। इसमें क्या किया गया? आगम ग्रंथ को, आगम ग्रंथ, ग्रंथ को लिपिबद्ध, लिपिबद्ध किया गया। क्या किया गया? दूसरी जैन संगति में हुई तो कहा जाता है यहाँ पर जो आगम ग्रंथ है उनको लिपिबद्ध करने का कार्य इसी दूसरी जैन संगति के द्वारा किया जाता है, इसी अवसर पर किया जाता है। प्रथम जैन भिक्षुणी नरेश दधिवाहन की पुत्री चंपा थी। प्रथम जैन भिक्षुणी किसको माना जाता है? प्रथम जैन भिक्षुणी, प्रथम जैन भिक्षुणी, प्रथम जैन भिक्षुणी दधिवाहन, दधिवाहन, दधिवाहन कहा जाता है कि ये कहाँ का नरेश हुआ करता था भाई? प्रथम दधिवाहन ये नरेश हुआ करता था। किसकी? नरेश की पुत्री दधिवाहन नरेश की की पुत्री चंपा कौन थी भाई? चंपा थी, ठीक है। ये प्रथम दधिवाहन की पुत्री थी, ये राजा हुआ करता था। कहा जाता है प्रथम जैन भिक्षुणी किसको माना जाता है? जन दधिवाहन नरेश की पुत्री, दधिवाहन नरेश की पुत्री कौन? चंपा को ये प्रथम जैन क्या मानी जाती है? प्रथम जैन भिक्षुणी माना जाता है। वो इसी अवसर पर कहा जाता है ये अस्तित्व में आई थी। अब बात करें तो क्या कंडीशन होती है, बात करें तो क्या कंडीशन होती है यहाँ पर जो देखने को मिलता है प्यारे दोस्तों, महावीर के, महावीर ने अपने शिष्यों को ग्यारह गणधरों में विभाजित किया था, कर दिया था। महावीर ने अपने जो शिष्य हैं तो ग्यारह भागों में बांट दिया था और उन भागों को क्या कहा गया, ग्यारह, ग्यारह गणधरों में विभाजित कर दिया था। तो महावीर ने की बात करें भाई, महावीर स्वामी ने, महावीर स्वामी ने, स्वामी ने अपने शिष्यों को, शिष्यों को ग्यारह गण धरों में विभाजित, विभाजित कर दिया था, कर दिया था। यानी कि अलग-अलग समूह बना दिए गए, ग्यारह समूह बनाकर कहा जाता है शिक्षा का प्रचार करने या JAIN DHARM का प्रचार करने के लिए महावीर स्वामी ने अपने ग्यारह गणधरों में अपने शिष्यों को विभाजन कर दिया, अलग-अलग शिष्यों का विभाजन कर दिया। तो ध्यान रखना है प्यारे दोस्तों। आर्य सुधर्मा, आर्य सुधर्मा ऐसा गणधर था जो कहा जाता है, आर्य सुधर्मा ऐसा गणधर माना जाता है प्यारे दोस्तों, जो जैन अर्थात अपने महावीर स्वामी की मृत्यु हो गई उसके बाद भी जीवित रहा था। आर्य सुधर्मा ऐसा गणधर था जो महावीर स्वामी की मृत्यु के बाद भी जीवित रहा था। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है। आर्य सुधर्मा ऐसा गंधर्व था, आर्य सुधर्मा ऐसा, ऐसा गंधर्व था गंधर्व था जो जो महावीर स्वामी महावीर स्वामी की मृत्यु के बाद, मृत्यु के बाद बाद भी जीवित रहा था। ठीक है, ये ऐसा गंधर्व था जिसके बारे में कहा जाता है आर्य सुधर्मा ऐसा गंधर्व था जो इनकी मृत्यु के बाद भी जीवित रहा, जो JAIN DHARM का प्रथम थेरा या उपदेशक हुआ। क्या हुआ? थेरा या उपदेशक हुआ। ये JAIN DHARM का प्रथम थेरा या उपदेशक हुआ। यह जो JAIN DHARM का, JAIN DHARM का प्रथम थेरा या उपदेशक, उपदेशक हुआ। ठीक है, कौन सा उपदेशक हुआ भाई? प्रथम थेरा या उपदेशक हुआ, अर्थात उपदेश देने वाला, या बात करें तो कहा जाता है ग्रंथों को संकलित करने वाला। इस तरीके से कहा जाता है कि ये प्रथम थेरा या उपदेशक माना जाता है। JAIN DHARM में ईश्वर की मान्यता नहीं है, लेकिन आत्मा की मान्यता है। JAIN DHARM में कहा जाता है कि ईश्वर की मान्यता नहीं है, ईश्वर क्या है इसको JAIN DHARM नहीं मानता, लेकिन कहा जाता है आत्मा क्या है इसको ईश्वर, इसको JAIN DHARM मानता है। क्या भाई? तो JAIN DHARM में, JAIN DHARM में ईश्वर, ईश्वर की मान्यता नहीं है, नहीं है, जबकि, जबकि आत्मा की, किसकी प्यारे दोस्तों, आत्मा की मान्यता है। ये आत्मा की मान्यता है। JAIN DHARM में ईश्वर की मान्यता नहीं है, अर्थात JAIN DHARM वाले ईश्वर को नहीं मानते, लेकिन आत्मा अजर अमर है। एक आत्मा एक शरीर से दूसरे शरीर में प्रवेश करती है। आत्मा अर्थात JAIN DHARM के सभी कर्मों के अनुसार सही तरीके से चला जाए तो आत्मा जन्म मरण के चक्र से क्या कर लेती है, छुटकारा पा लेती है। आत्मा को मानते हैं JAIN DHARM वाले, और कहा जाता है ईश्वर को ये नहीं मानते। इसे विशेष रूप से ध्यान रखना है। तो क्या ध्यान रखना है आपको? JAIN DHARM वाले ईश्वर को, किसको प्यारे दोस्तों, ईश्वर को नहीं मानते हैं। तो नहीं मानते, ईश्वर को नहीं मानते हैं, ठीक है, ईश्वर को नहीं मानते हैं, अर्थात इसकी ईश्वर की मान्यता नहीं है JAIN DHARM में, जबकि आत्मा की मान्यता है। इसकी मान्यता है, ठीक है, आत्मा की मान्यता है। महावीर स्वामी की बात करें तो महावीर स्वामी कर्म पर बल, बल देते थे। किस पर बल देते थे भाई? कर्म पर बल देते थे। और कर्म के साथ ही बात करें तो कहा जाता है कर्मवाद पर और पुनर्जन्म में विश्वास करते थे। महावीर स्वामी कर्मवाद पर बल देते थे और उसके साथ पुनर्जन्म में विश्वास करते थे। किसमें विश्वास करते थे प्यारे दोस्तों? पुनर्जन्म में विश्वास किया करते थे। आत्मा है और आत्मा का जन्म दोबारा होगा, इसमें विश्वास करते थे, लेकिन ईश्वर को नहीं मानते थे। ठीक है, तो यहाँ पर ध्यान रखना है क्या, चलिएगा। महावीर स्वामी, महावीर स्वामी, महावीर स्वामी कर्मवाद, महावीर स्वामी कर्मवाद को मानते थे, मानते थे। किसको मानते थे भाई? महावीर स्वामी कर्मवाद को मानते थे, लेकिन वह पुनर्जन्म में विश्वास करते थे। इसमें महावीर स्वामी, महावीर स्वामी, महावीर स्वामी पुनर्जन्म में, पुनर्जन्म में विश्वास रखते थे, विश्वास रखते थे। महावीर स्वामी, स्वामी पुनर्जन्म में विश्वास रखते थे, अर्थात आत्मा का पुनर्जन्म होता है ये मानते थे। कौन? एक तो कर्मवाद, यानी कि कर्म करो, कर्म आपके द्वारा सही तरीके से नहीं किए तो आपका दोबारा जन्म होगा, फिर अच्छे कर्म करना। क्या मानते थे ये? आपका ढंग से कर्म ढंग से सही नहीं हुए, यानी कि इस जन्म में आपको मोक्ष नहीं मिले तो आपको दोबारा जन्म होगा। तो ऐसा मानने वाले कौन थे? महावीर स्वामी। JAIN DHARM ने अपने आध्यात्मिक विचारों को सांख्य दर्शन में ग्रहण किया। इसमें JAIN DHARM के किसमें, यानी कि JAIN DHARM ने अपने आध्यात्मिक विचार, किसके, जो JAIN DHARM के आध्यात्मिक विचार थे वो कहाँ संकलित किए गए भाई? सांख्य दर्शन में। कहाँ पर संकलित किए गए भाई? सांख्य दर्शन। सांख्य दर्शन के प्रणेता किसको माना जाता है? कपिल मुनि को माना जाता है, वो अलग चीज है। लेकिन यहाँ पर JAIN DHARM के जो कहा जाता है आध्यात्मिक जो विचार थे वो कहाँ पर प्रस्तुत किए गए, कहाँ पर संकलित किए, ये सांख्य दर्शन में संकलित किए गए हैं। तो ये विशेष रूप से ध्यान रखना है आपको। क्या JAIN DHARM ने अपने JAIN DHARM में आध्यात्मिक विचारों को, JAIN DHARM में JAIN DHARM में आध्यात्मिक विचारों को, आध्यात्मिक विचारों को, विचारों को, आध्यात्मिक विचारों को सांख्य दर्शन, सांख्य दर्शन में, सांख्य दर्शन में संकलित किया गया या ग्रहण किया गया, सांख्य दर्शन से ग्रहण किया। JAIN DHARM ने, JAIN DHARM ने आध्यात्मिक विचारों को सांख्य दर्शन, सांख्य दर्शन से ग्रहण किया, सांख्य दर्शन से ग्रहण किया। अर्थात JAIN DHARM में जो आध्यात्मिक विचार है, JAIN DHARM में आध्यात्मिक विचारों को सांख्य दर्शन से ग्रहण किया गया। जो आध्यात्मिक विचार वो कहाँ से आए, इसमें ये सांख्य दर्शन से प्राप्त होते हैं प्यारे दोस्तों, ये विशेष रूप से ध्यान रखना। इससे प्राप्त होते भी सांख्य दर्शन से प्राप्त होते हैं, यानी कि इसकी जो जानकारी है हमें कहाँ से मिलती है, सांख्य दर्शन से मिलती है। सांख्य दर्शन से जो आध्यात्मिक विचार थे वो JAIN DHARM ने स्वीकार किए हैं। विशेष रूप से ये ध्यान रखना है आप। और क्या ध्यान रखें, मौर्योत्तर युग में बात करें तो कहा जाता है कि मौर्योत्तर युग, मौर्य काल में जब कहा जाता है अशोक का साम्राज्य खत्म हो जाता है, उसके बाद पूरा का पूरा मौर्य काल खत्म हो जाता है। मौर्य काल खत्म हो जाने के बाद JAIN DHARM का प्रमुख केंद्र जो अर्थात JAIN DHARM का उद्भव हुआ या अस्तित्व रहा तो वह कहा जाता है प्रमुख केंद्र माना जाता है मथुरा को। किसको माना जाता है? मौर्य काल के बाद JAIN DHARM का प्रमुख केंद्र मथुरा बना। क्या बना भाई? JAIN DHARM का प्रमुख केंद्र क्या बना? मथुरा बना। तो ये ध्यान रखना है आपको। मौर्य काल के बाद, इसके बाद प्यारे दोस्तों मौर्य काल के बाद मौर्य, मौर्य, मौर्योत्तर, मौर्योत्तर काल के बाद, ऐसे ध्यान रखना, मौर्योत्तर काल के बाद JAIN DHARM, JAIN DHARM का प्रमुख केंद्र, प्रमुख केंद्र मथुरा रहा। क्या रहा? मथुरा रहा। प्रमुख केंद्र क्या रहा? मथुरा रहा। JAIN DHARM का प्रमुख केंद्र कहा जाता है मौर्योत्तर काल के बाद जब मौर्य साम्राज्य खत्म हो गया, उसके बाद मौर्योत्तर काल खत्म हो गया, उसके बाद में कहा जाता है JAIN DHARM का जो प्रमुख केंद्र माना जाता है वो मथुरा को माना जाता है। मथुरा कला संबंध में भी कहा जाता है JAIN DHARM है। मथुरा कला का संबंध भी JAIN DHARM से है। किसके? तो ध्यान रखना यहाँ पर मथुरा कला का संबंध भी JAIN DHARM से है। क्या? मथुरा कला का संबंध, कला का, मथुरा कला का संबंध JAIN DHARM से है, JAIN DHARM से है। अर्थात जो मथुरा में कला देखने को मिलती है वो किससे संबंध रखती है भाई? JAIN DHARM से संबंध रखती है। ये मथुरा कला का संबंध भी JAIN DHARM से माना जाता है। ये विशेष रूप से ध्यान रखने आपको। कहा जाता है कि बहत्तर वर्ष की आयु में का महावीर स्वामी का देहांत हो जाता है या मृत्यु को प्राप्त कर लेते हैं। बहत्तर वर्ष की आयु में महावीर स्वामी JAIN DHARM के जो अंतिम तीर्थंकर हुए हैं, JAIN DHARM के क्या हुए, अंतिम तीर्थंकर हुए हैं, जिनको JAIN DHARM का उद्धारक भी कहा जाता है या JAIN DHARM का वास्तविक संस्थापक भी कहा जाता है। इसको कहा जाता है महावीर स्वामी को। और महावीर स्वामी की मृत्यु कब हो जाती है भाई? महावीर स्वामी की मृत्यु कहा जाता है कि ये कब होता है? चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में कब हो जाती है? चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में इसकी मृत्यु हो जाती है। कितने वर्ष की आयु में? बहत्तर वर्ष की आयु में। तो नेक्स्ट याद रखना प्यारे दोस्तों, क्या ध्यान रखोगे? बहत्तर वर्ष की आयु में, कितने वर्ष की? बहत्तर वर्ष की आयु में, आयु में महावीर स्वामी की मृत्यु हो जाती है। ठीक है, महावीर स्वामी की मृत्यु कहाँ हो जाती है? पावापुरी राजगीर बिहार में हो जाती है। कहाँ पर हो जाती है? पावापुरी राजगीर बिहार में बहत्तर वर्ष की आयु में चार सौ अड़सठ ईस्वी में ईसा पूर्व, चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व पावापुरी, कहाँ पर प्यारे दोस्तों? पावापुरी राजगीर, पावापुरी राजगीर, पावापुरी राजगीर कहाँ पर? बिहार में। कहाँ पर प्यारे दोस्तों? बिहार। पावापुरी राजगीर बिहार में किसकी मृत्यु हो जाती है भाई? बिहार में, बिहार में, में बहत्तर वर्ष की आयु में चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में पावापुरी बिहार में महावीर स्वामी की, महावीर, महावीर, महावीर स्वामी की मृत्यु की मृत्यु हो जाती है। क्या हो जाती है भाई? महावीर स्वामी की मृत्यु हो जाती है। पावापुरी बिहार में, राजगीर में कहा जाता है चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व बहत्तर वर्ष की आयु में इनकी मृत्यु हो जाती है। अर्थात JAIN DHARM के ये अंतिम तीर्थंकर भी माने जाते हैं। क्या माने जाते हैं? ये ये महावीर स्वामी से। महावीर स्वामी महावीर स्वामी JAIN DHARM के, JAIN DHARM के अंतिम तीर्थंकर थे। अंतिम अंतिम तीर्थंकर थे। ठीक है, और बातें ध्यान रखें तो क्या रखेंगे भाई? अंतिम तीर्थंकर किसको माना जाता है? महावीर स्वामी JAIN DHARM के अंतिम तीर्थंकर हुए। ठीक है, इनकी मृत्यु, ठीक है, यहाँ के राजा कहाँ के? पावापुरी के राजा कहा जाता है कि सृष्टिपाल। कौन सा? सृष्टिपाल के यहाँ इनकी मृत्यु होती है। कहाँ के? पावापुरी के राजा हुआ करते थे सृष्टिपाल, उनके यहाँ इनका निर्वाण होता है। प्यारे दोस्तों, ये विशेष रूप से ध्यान रखना है। तो क्या रखना है? मल्ल राजा सृष्टिपाल के राजप्रासाद में, मल्ल मल्ल राजा सृष्टिपाल सृष्टिपाल के राजप्रासाद में, राजप्रासाद, राजप्रासाद का मतलब राजमहल में महावीर स्वामी का, महावीर स्वामी का निर्वाण हो जाता है, का निर्वाण होता है, हो जाता है। क्या हो जाता है भाई? निर्वाण यानी कि मृत्यु हो जाती है। अर्थात इनकी मृत्यु को क्या कहा जाता है? निर्वाण कहा जाता है। क्या हो जाता है भाई? निर्वाण। ठीक है, इनकी मृत्यु को क्या कहा जाता है? निर्वाण हो जाता है। ये सृष्टिपाल के यहाँ हुआ। किसके यहाँ हुआ? पावापुरी यानी कि मल्ल राजा हुआ करते थे उस टाइम पे। कौन से राजा हुआ करते थे? मल्ल राजा हुआ करते पावापुरी के। और उनकी राजप्रासाद में या फिर बात करें राजमहल में कहा जाता है कि इनका निर्वाण हो जाता है। JAIN DHARM को मानने वाले शासकों की बात करें तो क्या बात करें प्यारे दोस्तों, JAIN DHARM को किसको? JAIN DHARM को मानने वाले, मानने मानने वाले शासक। JAIN DHARM को मानने वाले शासक में बात करें तो कौन कौन का नाम लिया जाता है? यहाँ पर कहा जाता है एक तो उदयन, क्या? उदयन, उदयन इस JAIN DHARM को माना करता था। क्या? उदयन, वंदराज या नंदराज, उदयन। दूसरा बात करें वंदराज, ये भी JAIN DHARM को मानता था, या नंदराज भी इसका नाम मिलता है, वंदराज या नंदराज। चंद्रगुप्त मौर्य, कलिंग नरेश खारवेल, चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य, कलिंग नरेश खारवेल, कलिंग नरेश, कलिंग नरेश खारवेल, खारवेल, कलिंग नरेश खारवेल। और राष्ट्रकूट शासक भी थे इसमें। कौन थे? और राष्ट्रकूट शासक अमोघ वर्ष। कौन? राष्ट्रकूट शासक अमोघ वर्ष। कौन भाई? पांचवें नंबर पे देखें तो राष्ट्रकूट शासक, राष्ट्रकूट शासक अमोघ वर्ष, अमोघ वर्ष भी इसको मानता था। किसको मानता था? JAIN DHARM को मानने वाला शासक था। तो ये सारे शासक उदयन हो जाएगा, वंदन वंदराज हो जाएगा, चंद्रगुप्त मौर्य हो जाएगा, इसके बाद कलिंग नरेश खारवेल हो जाएगा, और इसके बाद कहा जाता है अमोघ वर्ष जो राष्ट्रकूट शासक माना जाता है। ये सारे शासक किसको मानते थे? JAIN DHARM को मानने या जैन मतावलंबी हुआ करते थे, JAIN DHARM को पालन करने वाले या JAIN DHARM का पालन करने वाले हुआ करते थे। अर्थात ऐसे शासक। नेक्स्ट बात करें तो यहाँ पर ध्यान रखना भाई, यहाँ पर बात करें खजुराहो के जो जैन मंदिर है, इसकी बात करें भाई, खजीरो खजुराहो के जो जैन मंदिर है इसकी बात करें, इंपॉर्टेंट लगा लेना प्यारे दोस्तों, इंपॉर्टेंट लगा कर लिखना। खजुराहो के जो जैन मंदिर है उनका निर्माण चंदेल शासकों के द्वारा करवाया गया। खजुराहो के जो जैन मंदिर है उनका निर्माण चंदेल शासकों के द्वारा करवाया गया था, ठीक है, याद रखना। खजुराहो, खजुराहो के जैन मंदिरों का निर्माण, मंदिरों का निर्माण चंदेल शासकों द्वारा करवाया गया, चंदेल शासकों द्वारा चंदेल शासकों द्वारा, चंदेल शासकों द्वारा करवाया गया। खजुराहो के जो जैन मंदिर हैं उनका जो निर्माण करवाया गया प्यारे दोस्तों वो चंदेल शासकों के द्वारा करवाया गया था। JAIN DHARM में सप्तभंगी के अन्य नाम स्यादवाद या अनेकांतवाद मिलता है। JAIN DHARM में सप्तभंगी के जैन, JAIN DHARM में सप्तभंगी, सप्तभंगी के अन्य नाम, अन्य नाम स्यादवाद, स्यादवाद या अनेकांतवाद, अनेकांतवाद मिलते हैं। स्यादवाद या अनेकांतवाद मिलते हैं। क्या मिलते हैं भाई? सप्तभंगी के नाम क्या मिलते हैं यहाँ पर? स्यादवाद व अनेकांतवाद। वह लगा ले तो और अच्छा हो जाएगा, ठीक है, वह अनेकांतवाद मिलते हैं, मिलते हैं, ठीक है। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है आपको। और क्या-क्या जानकारियां मिलती है भाई यहाँ पर बात करें, ठीक है, चलिएगा बात नेक्स्ट बात करते हैं, इंपॉर्टेंट लगाकर थोड़ा सा ध्यान रखना है। किसकी बात करें? ऋग्वेद की बात करें तो ऋग्वेद में कहा जाता है दो तीर्थंकर। किसकी बात करें भाई? दो तीर्थंकर, एक तो दो तीर्थंकर, दो तीर्थंकर, तीर्थंकर, दो तीर्थंकर, एक तो ऋषभदेव और एक अरिष्टनेमि। किसकी बात कर रहे हैं? दो तीर्थंकर, एक तो ऋषभदेव और एक अरिष्टनेमि। इनका उल्लेख ऋग्वेद में किया गया और ऋग्वेद में कहा गया, कहा गया कि जो अरिष्टनेमि है ये कंस, सॉरी, कृष्ण के, कृष्ण के क्या समकक्ष माने गए, यानी कि कृष्ण के सगे संबंधी माने गए हैं। क्या माने गए? सगे संबंधी माने गए हैं। कौन को? अरिष्टनेमि के, यानी कि संबंधित, यानी कि पड़ोसी या कह दें आप तो संबंध में रखते तो नजदीकी माने गए हैं। क्या कहे? नजदीकी माने गए किनको? अरिष्टनेमि को। ठीक है प्यारे दोस्तों।
दो तीर्थंकर ऋषभदेव ऋषभ ऋषभदेव व अरिष्टनेमी अरिष्टनेमी का उल्लेख का उल्लेख ऋग्वेद में किया गया है। कहाँ किया गया है अभी? ऋग्वेद में ऋग्वेद में किया गया है, किया गया है। अरिष्टनेमी को अरिष्टनेमी को भगवान कृष्ण भगवान कृष्ण किससे? भगवान कृष्ण से संबंधित बताया गया है। भगवान कृष्ण के निकट संबंधी बताया गया है। अरिष्टनेमी को अरिष्टनेमी को, यहाँ पे को भी लिखना, अरिष्टनेमी अरिष्टनेमी को भगवान कृष्ण के निकट संबंधी बताया गया है। भगवान कृष्ण के निकट संबंधी माना गया है, माना गया है। क्या माना गया अभी? निकट संबंधी माना गया है। किसके? भगवान कृष्ण के निकट संबंधी माना गया है। अरिष्टनेमी जो बाईसवें तीर्थंकर हुए और तेईसवें जो तीर्थंकर हुए प्यारे दोस्तों, वो कौन हुए हैं? आपके पार्श्वनाथ। और चौबीसवें या अंतिम तीर्थंकर हुए हैं वो कौन हुए? महावीर स्वामी। कौन हुए? महावीर स्वामी। तो एक चीज और ध्यान रख लेना यहाँ पर, महावीर स्वामी, महावीर स्वामी को, महावीर स्वामी को JAIN DHARM का, JAIN DHARM का उद्धारक माना जाता है, का उद्धारक, उद्धारक माना जाता है। क्योंकि कहा जाता है कि JAIN DHARM इतने सारे तीर्थंकरों के टाइम पे तो चुपचाप पड़ा रहा, ऐसी कोई विशेष बातें नहीं हुई, लेकिन कहा जाता है महावीर स्वामी के आते कहा जाता है एकदम भूचाल सा आ गया और पूरा विस्तारित रूप, विकसित रूप, समस्त प्रकार की जो चीजें देखने को मिली JAIN DHARM की, इसी के काल में मिली। कौन से काल में कहा जाता है कि महावीर स्वामी के काल में देखने को मिलती है। किसके काल में देखने को मिलती है? महावीर स्वामी के काल में देखने को मिलती है। चलिएगा।
अब और बातें करें तो कहा जाता है प्यारे दोस्तों क्या क्या जानकारियां मिलती है। यहाँ पर JAIN DHARM के कुछ तीर्थंकर और उनके प्रतीक चिन्ह हम देख लेते हैं। वैसे तो 24 तीर्थंकर हुए हैं, तो JAIN DHARM के तीर्थंकर, JAIN DHARM के तीर्थंकर, JAIN DHARM के तीर्थंकर, ये JAIN DHARM के तीर्थंकर कौन कौन हुए हैं इस प्रकार से अपन देखते हैं भाई, और इनका प्रतीक चिन्ह भी साथ में लिखते चलेंगे। चलिए यहाँ पर लिखें तीर्थंकर, एक तरफ तो क्या लिखेंगे तीर्थंकर, क्या लिखेंगे, क्या लिखेंगे भाई तीर्थंकर, और दूसरी तरफ प्रतीक चिन्ह, क्या लिखेंगे प्रतीक चिन्ह, क्या लिखेंगे भाई प्रतीक चिन्ह, तीर्थंकर एक तरफ प्रतीक चिन्ह, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। पहले जो आपके तीर्थंकर हुए हैं वो कौन हुए हैं, ऋषभदेव। कौन हुए भाई ऋषभदेव। और ऋषभदेव का जो प्रतीक चिन्ह है वृषभ या सांड, क्या है प्रथम जो तीर्थंकर हुए हैं यहाँ कौन हुए हैं आपके प्रथम तीर्थंकर, प्रथम तीर्थंकर हुए हैं आपके ऋषभदेव। कौन हुए ऋषभदेव, ठीक है। और उनका जो प्रतीक चिन्ह है, उनका जो प्रतीक चिन्ह है वो क्या है भाई, वो माना जाता है आपका, क्या माना जाता है, चलिए सांड या वृषभ। पहले के नाम ले फर्स्ट, फर्स्ट तीर्थंकर कौन हुए सबसे पहले ऋषभदेव, ऋषभदेव। ऋषभदेव का प्रतीक चिन्ह क्या है, ऋषभदेव का प्रतीक चिन्ह है, या इनको क्या क्या नाम से जानते हैं, ऋषभदेव कह दे, आदिनाथ कह दे, इन्हीं के नाम मिलते हैं भाई। इनका प्रतीक चिन्ह है सांड, क्या है सांड, सांड कह दें या वृषभ, क्या वृषभ, सांड या वृषभ इनका प्रतीक चिन्ह माना जाता है। क्या माना जाता है, सांड या वृषभ इनका प्रतीक चिन्ह माना जाता है, ऋषभदेव या आदिनाथ का, ठीक है। अजीतनाथ इनका है हाथी। किसकी बात करें, दूसरा, दूसरा है अजीतनाथ, अजीतनाथ, और अजीतनाथ का क्या है भाई हाथी, क्या है हाथी, क्या हाथी, ठीक है, हाथी इनका प्रतीक चिन्ह माना जाता है। हाथी या हाथी सिंह सेना, हाथी सिंह सेना कहा जाता है ये प्रतीक चिन्ह। हाथी सिंह सेना क्या कहा जाता है? हाथी सिंह सेना, हाथी सिंह सेना, हाथी सिंह सेना कहा जाता है इसके प्रतीक चिन्ह को अजीतनाथ के। नेक्स्ट बातें करें तो कहा जाता है संभवनाथ, संभव का है घोड़ा, संभवनाथ का कौन है? तीसरी बात करें संभवनाथ, और संभवनाथ का क्या है? घोड़ा चारू, घोड़ा इनका क्या है? घोड़ा, घोड़ा चारू क्या है? घोड़ा चारू या चलता हुआ घोड़ा जो माना गया है ये किसका है? संभवनाथ का माना गया है। इसके बाद बात करें प्यारे दोस्तों अभिन्ननाथ, अभिनंदनाथ या अभिनंदननाथ। तो तीसरे चौथे की बात करें, चौथे की बात करें तो चौथे की बात करें तो प्यारे दोस्तों किसको? अभिनंदनाथ, अभिनंद या अभिनंदननाथ, अभिनंदननाथ इनका क्या माना गया है? इनका जो माना गया प्यारे दोस्तों क्या माना गया है? अभिनंदन नाथ का माना गया है बंदर या ब्रजनाथ। क्या बंदर, क्या माना गया है? बंदर, क्या माना गया है? बंदर माना गया है, ब्रजनाथ या बंदर माना गया है। नेक्स्ट बात करें पांचवें नंबर की, और पांचवें नंबर पर कौन आता है भाई? पांचवें नंबर पर आता है सुमतिनाथ, चकवा या लाल हंस। सुमतिनाथ कौन आता है? सुमति नाथ क्या आता है? सुमतिनाथ। तो इनका है चकवा या लाल हंस। क्या है? चकवा, चकवा या लाल, लाल हंस। क्या है? चकवा या लाल हंस इनका सुमतिनाथ का। नंबर छह की बात करें प्यारे दोस्तों, नंबर छह पे आता है आपका कौन आता है भाई? नंबर छह पे जो आता है पदम प्रभु, पदम प्रभु, और पदम प्रभु का माना पदम, पदम प्रभु कौन आता है? पदम प्रभु। और पदम प्रभु का आता है कमल। क्या माना जाता है भाई? कमल। क्या? कमल माना जाता है। इनका क्या माना जाता है? कमल माना जाता है, यानी कमल का फूल इनका माना जाता है। उसके पश्चात बात करें तो यहाँ पर आता है पदम प्रभु के बाद सुपार्श्वनाथ। सुपार्श्वनाथ है स्वास्तिक, कौन से सातवें नंबर पे? सुपार्श्वनाथ, सुपार्श्वनाथ, ये सुपार्श्वनाथ अलग है, वो तेईसवें है। सुपार्श्वनाथ, सुपार्श्वनाथ इनका है क्या माना जाता है भाई? सुपार्श्वनाथ ये अलग है भाई, ये वाले सुपार्श्वनाथ जो अलग है वो तेईसवें तीर्थंकर भी सुपार्श्वनाथ है, लेकिन ये सातवें नंबर के भी सुपार्श्वनाथ हुए हैं। इनका नाम एक जैसा ही मिलता है प्यारे दोस्तों। तो इनका क्या हो जाएगा? स्वास्तिक। क्या हो जाता है? स्वास्तिक। क्या हो जाता है? स्वास्तिक।
स्वास्तिक, इनका क्या है? स्वास्तिक, ठीक है, इनका क्या हो जाएगा आपका? स्वास्तिक हो जाएगा। नेक्स्ट बात करें प्यारे दोस्तों, आठवें नंबर पर कौन आता है? चंद्रप्रभु, चंद्रमा। क्या? चंद्रप्रभु आठवें नंबर पर, कौन से नंबर पर? आठवें नंबर पर चंद्र, चंद्र प्रभु, चंद्र प्रभु। और चंद्र प्रभु की बात करें तो यहाँ पर आता है आपका चंद्रमा। कहाँ आता है? चंद्रमा। क्या आता है? चंद्रमा। नौवें नंबर की बात करें प्यारे दोस्तों तो नौवें नंबर पर किसको बात की जाती है? नौवें नंबर पर जो आता है प्यारे साथियों, देखिएगा, पुष्पदंत, पुष्पदंत का मगरमच्छ, हाँ? पुष्पदंत क्या आता है? पुष्पदंत, पुष्पदंत। और पुष्पदंत का क्या है? मगरमच्छ। क्या है भाई? मगरमच्छ। क्या है? मगर, मगरमच्छ। क्या है? मगरमच्छ। पुष्पदंत का क्या माना जाता है? मगरमच्छ माना जाता है। तो ये ध्यान रह जाएगा। और दसवें नंबर की बात करें प्यारे दोस्तों, दसवें नंबर पर कौन आता है? दसवें नंबर पर आता है शीतलनाथ। शीतलनाथ का है कल्प वृक्ष। शीतलनाथ, शीतल, शीतलनाथ, शीतलनाथ का कौन है? कल्प वृक्ष। क्या होता है? कल्प वृक्ष। कल्प वृक्ष क्या होता है? कल्प वृक्ष। शीतलनाथ का क्या है? कल्प वृक्ष। ग्यारहवें नंबर पे आता है, ग्यारहवें नंबर पर क्या आता है पर दोस्तों? ग्यारहवें नंबर पर श्रेयांसनाथ। श्रेयांसनाथ का क्या है? गेंडा कश्यप। श्रेयांसनाथ क्या आता है ग्यारहवें नंबर पर? श्रेयांस, श्रेयांसनाथ, श्रेयांसनाथ। और श्रेयांसनाथ का क्या है? गेंडा। क्या है? गेंडा। क्या हो जाएगा? गेंडा कश्यप। क्या हो जाएगा? गेंडा, गेंडा कश्यप, कश्यप, गेंडा कश्यप। क्या हो जाएगा? श्रेयांसनाथ का, यानी ग्यारहवें नंबर का क्या हो जाएगा? श्रेयांसनाथ। और बारहवें नंबर का वासुपूज्य, भैंस या बुभुषा, भैंस या बुभुषा, भैंस या पुष्प, कौन से? बारहवें नंबर का क्या हो जाएगा? वासुपूज्य। क्या? वासुपूज्य, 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 वासुपूज्य का भैंस क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा भी यहाँ पर? भैंस। क्या हो जाएगा? भैंस का भैंस हो जाएगा, भैंस या बुभुषा किसका हो जाएगा भाई? ये बारहवें नंबर का। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, तेरहवें नंबर पर कौन आता है? तेरहवें नंबर की बात करें, यानी कि तेरह जो कहा जाता है कि तेरह नंबर पर आता है आपका, किसकी बात करें भाई? विमलनाथ। विमलनाथ का सुअर। क्या? विमलनाथ, विमलनाथ। और विमलनाथ का क्या है? सुअर। क्या है? सुअर, सुअर। किसका? विमलनाथ का क्या हो जाएगा भाई? सुअर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? विमलनाथ का सुअर हो जाएगा। चौदहवें नंबर पे अनंतनाथ साइजस, अनंतनाथ, अनंत, अनंत नाथ, और इस पर क्या हो जाएगा? शाही जस। क्या हो जाएगा? शाही जस। क्या हो जाएगा? शाही जस। पंद्रह की बात करें तो पंद्रह पे कौन आता है भाई? पंद्रह पे धर्मनाथ वज्रदंड, धर्मनाथ, धर्मनाथ, और धर्मनाथ का क्या हो जाएगा? वज्र, वज्र दंड, वज्र दंड। क्या हो जाएगा? वज्रदंड। सोलहवें नंबर की बात करें प्यारे दोस्तों तो सोलहवें नंबर पे आएगा आपका शांतिनाथ हिरण, शांतिनाथ, शांतिनाथ, और शांतिनाथ की बात करें तो हिरण। क्या आ जाएगा इसका? हिरण। क्या आ जाएगा? हिरण। शांतिनाथ की बात करें तो क्या हो जाएगा? हिरण। और सत्रहवें नंबर की बात करें नेक्स्ट, सत्रहवां नंबर की बात करें तो सत्रहवें नंबर पे कौन आ जाएगा भाई? सत्रहवें नंबर पे आ जाएगा कुंतुनाथ बकरी। कुंतुनाथ कौन आ जाएगा? कुंतु, कुंतुनाथ, और कुंतुनाथ का क्या आ जाएगा? बकरी। क्या हो जाएगा? कुंतुनाथ का आपका हो जाएगा बकरी। क्या हो जाएगा भाई? बकरी, बकरी। कुंतुनाथ का क्या हो जाएगा? बकरी हो जाएगा। अर्थात इस तरीके से और बातें करें भाई, नेक्स्ट बात करें तो ठीक है, ये ध्यान रखना है भाई। और किसकी बातें करें, यहाँ पर अठारहवें नंबर की बात करें तो अठारहवें नंबर पर कौन आ जाएगा भाई? यहाँ पर कुंतुनाथ सत्रहवें नंबर का, और अठारहवें नंबर पर आ जाएगा आपका अहरनाथ, अरहनाथ मछली, अरहनाथ, अरहनाथ, अरहनाथ मछली। क्या हो जाएगा इसका? मछली, मछली या कुंभ, मछली को क्या कहते हैं? कुंभ बोलते हैं भाई, मछली या कुंभ हो जाएगा। उन्नीस नंबर पे आ जा, उन्नीस नंबर पर कौन आ जाएगा भाई? उन्नीस नंबर, और उन्नीस नंबर पर जो आ जाएगा प्यारे दोस्तों मल्लीनाथ, और इनका हो जाएगा कलश। मल्लीनाथ किसका? मल्ली, मल्लीनाथ, और मल्लीनाथ को क्या हो जाएगा? कलश। क्या हो जाएगा भाई? कलश, और कलश हो जाएगा। यही मल्लीनाथ है जिसको आपको पता है कि श्वेतांबर लोग है वो महिला बताते हैं, इन मल्लीनाथ को ये कहते हैं कि ये महिला के रूप में हुए थे। तो कौन मानते हैं भाई? उन्नीसवें जो तीर्थंकर हुए हैं, किसकी बात करें? उन्नीसवें तीर्थंकर मल्लीनाथ जी की बात करें तो इनको ये क्या मानते हैं? JAIN DHARM या श्वेतांबर जैन लोग क्या मानते हैं? इनको महिला मानते हैं। ठीक है, बीसवें पे आ जाएगा, क्या हो जाएगा? बीसवें पे मुनि सुव्रतनाथ। क्या आ जाएगा बीसवें नंबर पे? मुनि सुव्रतनाथ। किसकी बात करें? बीसवें नंबर की बात करें तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ भाई बीसवें नंबर की, और बीसवें नंबर पे कौन आ जाएगा? बीस पे, बीस पे मुनि, मुनि सुव्रत नाथ, मुनि सुव्रत सुव्रत नाथ। और इनका जो प्रतीक हो जाएगा वो कछुआ। क्या हो जाएगा भाई? मुनि सुव्रतनाथ का क्या हो जाएगा? कछुआ। क्या हो जाएगा? कछुआ। इनका कछुआ, कछुआ क्या हो जाएगा? मुनि सुव्रतनाथ का क्या हो जाएगा? कछुआ। इक्कीस नंबर पे कौन आ जाएगा आपका? मुनि सुव्रतनाथ। ये कौन से नंबर पे? बीस नंबर पर। इक्कीस नंबर पे जो नाम लिया जाएगा प्यारे दोस्तों, नेमिनाथ नीलकमल, नेमिनाथ नीलकमल, नेमिनाथ, नेमिनाथ। और नेमिनाथ का क्या हो जाएगा? नेमिनाथ, नेमिनाथ का नीलकमल। कौन सा हो जाएगा भाई? नीलकमल। नेमिनाथ का नील कमल क्या हो जाएगा? नेमिनाथ का नीलकमल। कौन सा हो जाएगा भाई? नेमिनाथ जो है इक्कीसवें तीर्थंकर हुए और बाईसवें हो जाएंगे अरिष्ट नेमी। बाईसवें कौन से हो जाएंगे? अरिष्ट नेमी। कौन से भाई? बाईसवें अरिष्ट नेमी, अरिष्ट, अरिष्ट नेमी कौन हो जाएंगे? अरिष्ट नेमी बाईसवें तीर्थंकर माने जाते हैं। और बाईसवें अरिष्ट नेमी, और अरिष्ट नेमी के बारे में कहा जाता है इनका जो प्रतीक चिन्ह है वो क्या माना जाता है भाई? शंख। क्या माना जाता है? शंख माना जाता है। क्या माना जाता है भाई? अरिष्ट नेमी का शंख। तो अरिष्ट नेमी का क्या होगा? शंख। क्या हो जाए? शंख। क्या हो जाएगा भाई? शंख, अरिष्ट नेमी का। उसके बाद तेईसवें जो तीर्थंकर माने जाते हैं, कितने नंबर के? तेईसवें, सुपार्श्वनाथ या पार्श्वनाथ कहें, सुपार्श्वनाथ। कौन? सुपार्श्वनाथ, सुपार्श्वनाथ। और इनका क्या हो जाएगा भाई? इनका जो प्रतीक चिन्ह हो जाएगा सर्प। क्या हो जाएगा? सर्प। क्या हो जाएगा? सर्प। और अंतिम चौबीसवें जो तीर्थंकर होंगे आपके महावीर स्वामी। कौन होंगे? महावीर, महावीर स्वामी। क्या हो जाएंगे? महावीर स्वामी। और महावीर स्वामी का क्या होगा? सिंह। इनका क्या होगा? सिंह। क्या हो जाएगा इनका प्रतीक चिन्ह? सिंह। इस प्रकार से आपके ये पूरे के पूरे चौबीस तीर्थंकर हो जाते हैं प्यारे दोस्तों। कितने तीर्थंकर हो जाते हैं टोटल? चौबीस तीर्थंकर हो जाते हैं। कितने हो जाते हैं? चौबीस तीर्थंकरों की बात कर ली हमने। कितने कितने तीर्थंकरों की बात कर ली, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा इसको हटा देते हैं, पार्श्वनी पार्श्वनाथ ही रहे, ठीक है भाई। ये पार्श्वनाथ है, सुपार्श्वनाथ सातवें, ये पार्श्वनाथ हैं, ठीक है। और पार्श्वनाथ कहा जाता है कि ये तेईसवें तीर्थंकर माने जाते हैं। कौन से नंबर के तीर्थंकर माने जाते हैं आपके? तेईसवें तीर्थंकर माने जाते हैं। ये ये ध्यान रखना है। पार्श्वनाथ को कौन से नंबर का माना जाता है? तेईसवें तीर्थंकर माना जाता है। ये सारे के सारे चौबीस तीर्थंकर हो जाते हैं आपके। और याद रहे उतने याद रख लेना भाई, और तो नहीं।
पहला याद रखना है और उसका प्रतीक चिन्ह याद रखना है, पहला, तेईसवां और अंतिम, ये तीन तो याद ही रखने हैं आप। पहले का क्या है, ऋषभदेव। कौन है भाई अपना सबसे पहले, तो यहाँ पर देखा हमने सबसे पहले ऋषभदेव और उनका प्रतीक चिन्ह सांड, सांड या फिर वृषभ क्या है ये याद रखना है, पहला वाला और तेईसवां और चौबीसवां, ये तीन ही याद रखने, बाकी तो आप देख लेना, याद रह जाए तो कोई दिक्कत नहीं, नहीं रहे तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। पहला याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट लगा लेना है, एक तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट है भाई, कौन सा इंपॉर्टेंट है आपका, एक तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट लगा लेना पहला वाला, और उसके बाद कौन सा इंपॉर्टेंट लगाना है आपको, ये दोनों कौन से हैं, ये दोनों इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है, इनका प्रतीक चिन्ह, बस यही तीन ही याद रखने, बाकी याद रहे नहीं रहे कोई बात नहीं है, ठीक है प्यारे दोस्तों। तो ये आज के लिए इतना ही काफी, बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे साथियों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट जोश और जुनून के साथ। बने रहिए DJ Sir Classes के साथ, वीडियो को शेयर करते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नहीं किया हो तो कर लें, और कर लिया हो तो अच्छी बात है, और इसको शेयर भी जरूर कर दीजिए, चैनल वीडियो को लाइक कीजिए प्यारे दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।